दिगज मल्यालम अभिनेता ममूती अब फिल्म कन्नूर स्क्वाड लेकर आए हैं। यहाँ फिल्म सिनेमेटोग्राफर रॉबी वर्गीस राज के निर्देशन की पहली फिल्म है। यह क्राइम थ्रिलर इस बारे में है कि कैसे एक ASI ने अपनी टीन के साथ चनौती पूर्ण परिद्रिशों के बीच एक अपराधी को पकड़ लिया। फिल्म को सकारात्मक समीक्षा मिली और इसने बॉक्स ओफिस पर अच्छी शुरुआत की। रिलीज से पहले चर्चा कम थी लेकिन जवर्दस्त वर्ड ओफ माउठ ने माहौल बदल दिया है। ममूटी अभिमीत यह फिल्म हर गुजरते दिन के साथ और मजबूत होती जा रही है। कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक फिल्म ने केरल राज्य से 9 करोड की कमाई की। कल फिल्म बहुत तेजी से आगे बढ़ी और अकेले केरल से लगभग 5 करोड की कमाई करने की उम्मीद है जो फिल्म की सफलता के बारे में बहुत कुछ बताता है। राज्य में भारी बारिश के बावजू दर्शक सिनेमा घ्रों में उमड रही हैं। मेगा स्टार ममूटी बॉक्स ओफिस पर अपनी स्टार पावर प्रदर्शित कर रही हैं। और प्रशंसत फिल्म के प्रदर्शन से बेहत उत्साहिद है। किशोर, विजैराग्वन, रोनी डेविड राज, अजीज नेदुमंगत, शबरीश वर्मा और सरत सभा ने महत्वपूर्ण भूमिकाय निभाई। ममूटी ने स्वय ममूटी कंपनी के बैनर तले कन्नून स्क्वार का निर्मान किया। सुशीन शाम ने धुनों की रचना प्रूम नेले किया है, अजय को और सरत संवाँ वर्मा मूटी भाई। जगार की। ममूटी की।